मुझे कहा गया प्रार्थना के उपर आप संदेश दीजिए लेकिन मेरा मानना है और आप सब जानते हैं ये कैसा विशे है इसके उपर जितना कम बात करें और जितना ज़्यादा प्रार्थना करें उतना हमारे लिए अच्छा है प्रभु कैसी मनुग्रे से सुबह से हम प्रार्थना कर रहे थे आगे और कुछ देर प्रार्थना करेंगे लेकिन प्रार्थना के इस विशे में कुछ बातें आपके स्मरण के लिए मात्र मैं बताना चाहता हूँ कुछ नई बात नहीं आप लोग सब प्रभु के दास लोग हैं प्रभु की सेवा करते हैं प्रार्थना करते हैं लेकि कुछ बातों को क्योंकि क्या होता है ना भूलने की बिमारी पैदाईशी है तो कई बार ये जो बाते हमें होता है ना जो याद रखना है वो भूल जाते ह और जो भूलना है न, वो कभी नहीं भूलते हैं, तो ये हमारी बीमारी पुरानी है, इसलिए बस केवल प्रार्थना के बारे में कुछ बाते हैं, केवल स्मरंड दिलाकर मातर मैं समाप करना चाहता हूँ, यदि आप पढ़कर मेरी सहायता करेंगे, तो बहुत मेरबानी होग पढ़िये मेरबानी से, मतिर अक्षित सुसमाचार, 26 सत्याय, 36, 40 और 41 पर, मैथ्यूस गौंसपल, चाप्टर 26, वर्ष 36, 40, and 41 करना चाहता हूँ, जब तक मैं वहां जाकर पारतना फिर्म, चाहता हूँ, पिर उसने चाहर के पास हाकर उने सौते पाय, और अप्रत्ते कहा, क्या, तुम बेरे साथ एक घडियू की ना जाक सके, जाकते रहो, और पारतना अपते रहो, कि तुम परीच्या में ना पड़ो आत्मा तो तिया है, अलनुद सेरी अपते रहो, यहां पर प्रारतना के लिए एक प्रोटसाहन हम देखते हैं, एन एंकरेजमेंट पॉर प्रेयर, प्रभु ईश्यो मसी ने अपने शिश्यों से कहा, जाकते रहो और प्रारतना करते रहो, और प्रभु स्वयन क्या कर रहे थे, सिहासन पर बैठे थे, बगीचे में विश्राम कर रहे थे, नहीं, पहले प्रभु ने प्रारतना किया, फिर प्रभु ने शिश्यों से कहा, तुम भी प्रारतना करें। अजीज विश्वासियों प्रभु के दासों, ये हमारे लिए प्रात्ना का एक बहुत बढ़ा प्रोथसाहन है, हम प्रात्ना में अकेले नहीं है, हमारे प्रभु अमरे साथ प्रात्ना में है, हमारे प्रभु ने हमें एंकरेज किया है, आगिया दिया है, प्रात्ना करो, और जब हम प्रार्थना करते हैं इस प्रोटसाहन के साथ कि प्रभू हमारे साथ के तब वास्तों में बड़ी आशीश हम प्राप्त करते हैं तो प्रात्ना के लिए एक प्रोटसाहन है प्रभू स्वयम प्रार्थना करते हैं फिर हमें कहते हैं प्रार्थना करो दूसरी बात जो मैं जल्दी से बताना चाहता हूँ प्रार्थना के लिए प्रतिग्या है प्रार्थना करेंगे तो ये प्रतिग्या ज़रूर हम प्रार्थना करेंगे फिलिप्यों 4, 6 और 7 पर फिलिप्यों 4, 6 और 7 फिलिप्यों 4, 6 और 7 पर किसी भी बात के किसी भी बात की चिंता ना करो हर बात के लिए तुमारी प्रार्थना धन्यवाद और निवेदन सहीद प्रभु के संमुख उपस्तित किये जाए तब क्या होगा तब जो तुमने प्रार्थना किया वो मिलेगा ऐसा लिखा है नहीं यह बहुत बड़ी प्रतिग्या है तब शांती परमेश्वर की शांती जो समझ से परे है तुमारे हर्दे और तुमारे विचारों को मसी इश्यू में सुरक्षित रखेगे दूसरा कुरन्तिओं बारंवे अध्याय में मैं पढ़ते हैं कैसे प्रेर्थ पोलुस ने तीन बार प्रदु से प्रार्थना किया प्रभु जी मेरे शरीर में काटा चुबोया गया बहुत बड़ा प्रभु का दास नहीं प्रभु ने काटा हटाये क्या प्रार्थना जब हम करते हैं एक बड़ी प्रतिक्या प्रार्थना के पीछे है हमारी आवशक्ता है पूरी हो या ना हो पर्मेश्वर की तसलिए पर्मेश्वर की शांती जो हमारी बुद्धी समझ से परे है हमारे विचारों को हमारे हिर्देओं को मसी यश्यू में सुरक्षित रखेंगी तीसरी बात प्रार्थना के लिए का अबुद्ध सहायता है there is an enablement for prayer there is a help for prayer रोमियो आठा दिया है चब्वीस और सताइस पत Romans chapter 8 verse 26 and 27 रोमियो आठा इसी लिदी से आठा भी हमारे धुरग्लता में पकाईदा करता है क्योंकि आम नहीं जानते कि प्रात्रां किस लिदी से करना चाहिए परंदू आत्मा आप लिए आएसे आगे बर्बर्कष्ट जो बयान से बाह ने हमारे लिए बिंटि करता है और मनों तो जानता है कि आतमा की मन सक्ट क्या है क्योंकि वो पुईत्र नोगों के लिए पर्मेशलित इच्चा के अनुसार भिन्ती करता है यहां पर 26 पत के पहले वाक्छे में लिखा है पवित्र आतमा हमारी सहायता करते कप हमारी शक्ती में हमारी गुद्धी में नहीं वाए कुशे शच लिखायां हमारी निर्बलता में हमारी कमजोली में प्रार्थना जब हम करने जातें काई बार दिल बोज से भरता है शच नहीं निकलते अपने आपको असहाय हम मैसूस करते अपने आपको बहुत अधना सा, छोटा सा महसूस करते हैं प्रभु जी मैं क्या मांगू, मैं क्या बोलू हमारे दुर्बलता में प्रभु हमारी सहायता करता है प्रार्थना के लिए एक सहायता है परमेश्वर का पवित्रात्मा हमारे कमजोरी में, हमारी निर्बलता में जब हम असहाय से महसूस हो, जब हम अपने आपको बहुत बोना महसूस करते हैं अकेला महसूस करते हैं तब प्रभु तरात्मा प्रार्थना करने के लिए हमारी सहायता हमारा मददगार बनकर हमारे साथ रहता है पढ़िए एक और पद दूसरा कुरंथियों साथ अधियाए ये सब आप जानते हैं लेकिन केवर स्मरंड के लिए आपको बताना चाहता हूं चाउदा वाल पंडरा पद 2nd Chronicles chapter 7 verse 14-15 क्योंकि यह दी मैंने उसके सामने जुमारे किशे में दूसरा इतिहास साथ इंदिन करने बना इंगरेशनल क्रोनिकल्स नहीं नहीं दूसरा इतिहास 2nd Chronicles दूसरा इतिहास 7 14 वर 15 अब यदे ही मेरी प्रजा के लोगों जो मेरे तहराते हैं दीन होकर प्रात्तर करें और मेरे दर्शन के खोजी होकर अपनी बुरी चाल सिफरें तो मैं स्वर्ग में से सुखर उनका पाप शुमा करूँगा और उनके देश को जो कात्यों कर दूगा हब से जो प्रात्तना इस थान में की जाएगी उस पर मेरी आँखे कुनी और मेरे कान लगे लगी वो बात जो हमें दृड करती है मेरे लोग जब प्रात्तना करेंगे नमर होकर प्रात्तना करेंगे मैं उनकी प्रात्तना अपसे इस थान से जो भी प्रात्तना की जाएगी उस प्रात्तना के लिए मेरी आँखे और मेरे कान सदेव लगे रहेंगे मुझे आपको बताने की ज़रत नहीं हमारे परिवार में भी कई बार बच्चे है ना डैडी डैडी बोलकर घूमते रहते हैं हम उनके हर डैडी को सुनते नहीं हमको मालू है आरे वो ता ऐसी है वही बोलते हैं लेकिन जब किसी संकर्ट और मुसीबत में पढ़ते हैं ना तब जब वो बुलाते हैं ना दुनिया का सारा काम डैडी छोड़कर बच्चे की सेवा में लगते हैं लेकिन हमारा प्रभू डेड़ी जैसा नहीं है हमारा प्रभू हमारी हर बात को सुनते हर प्रार्थना को कान लगा कर सुनने वाले महान परमेश्वर है जीवित परमेश्वर है हमारी प्रार्थना को सुनते है मैं दो-तीन दिन पहले एक बड़े जैन मुनी को सुन रहा था बहुत बड़े दिगंबर मुनी हैं लोग उनकी बहुत इज़द करते हैं वो कहते हैं मैंने संसार को त्याग दिया है सब कुछ त्याग दिया है कफड़े भी भी पहनते हैं मुले मैं भगवान बनने की राम में चला एक ने उसे पूछा आप भगवान बन गए क्या तो बोले नहीं अभी तो मैं चला मैंने मन में का बनेंगे भी नहीं चलते रहो बटकते रहो बनेंगे भी नहीं लेकिन हम कितने खुशाल लोग हैं कितने सौभागिशानी लोग हैं ह हमारी प्रार्थना सुनने वाला परमेश्वर स्वर्ग में है। हमारा प्रार्थना सुनने वाला परमेश्वर हमारे हेड़कोटर में नहीं है। हमार राजदानी में नहीं है। विदेश में नहीं है। वो स्वर्गों के स्वर्ग में सर्वोच सिहांसन पर विराज मान है घुटने देखने की देरी, अश्ट को आशु बहाने की देरी हमारा प्रभु प्रार्थना संता है एक बात और बता कर समाप करना चाहता हूं अजीज प्रभु के दासों, हमारे प्रार्थना के लिए आदर श्कौने मालुएं, स्वयम प्रभु ईश्य मस्थी, पढ़िए लूका 6, 12, लूका 6, 12, उन दिनों में, मैं हम अहाट प्रार्थना करने देया, और प्रमेश्टों से प्रार्थना करने में सारी रात में दाई, आगे के पदों में लिखा है, क्या काम किया, चेलों को चुनने से पहले प्रभु ईश्य मस्थी ने सारी रात प्रार्थना करने में दाई, प्रभु को नहीं मालुम था क्या, कौन है चेले, कौन है कि किसको चुनना है, प्रभु को सम मालुम है, प्रभु को उनके नाम माल प्रभू को उनके काम मालूम है, ये शैचियाली सध्याय, उसके दस पद में हम पढ़ते हैं, परमेश्वर, अंत की बात को शुरू से ही जानने वाला परमेश्वर है, प्रभू सब चानते हैं, पत्रस ऐसा करेगा, यहुदा इसकरियोती ऐसा करेगा, युहन ऐसा करेगा, य अजीज विश्वासियों, अब प्रभू के दास हो, जब हमारा प्रभू, हमारा स्वामी, प्रभू इश्यमसी ने सारी रात प्रार्थना में बिताए, मैं और आप कोने हैं, हमें कितने समय, कितने रात, कितने दिन इखटा प्रार्थना में बिताने हैं, प्रभू सहाईता कर हमारे प्रभु प्रार्थना सुनने वाला महान परमेश्वर हमारी हर बात के लिए, हमारे हर काम के लिए, हमारी हर आवश्यक्ता के लिए हमारे हर तकलीफ बिमारी के लिए, हमारे हर बात के लिए हम प्रभु से प्रार्थना कर सकते हैं केवल गीत गाने वाले हम नहीं हैं, अनुभव से हम कह सकते हैं, इश्यू काफी है, हर दशा में, हर परिस्तिती में, मेरे जीवन में इश्यू काफी है, वो प्रार्थना सुनने वाला, जवाब देने वाला परमेश्वर है, इसलिए जब हमारे पास प्रार्थना के लिए प् प्रार्थना करें प्रभु से आशीश पाएं ऐसा करने के लिए प्रभु मेरी और आपकी सहायत और मदद करें परमेशर के नाम की महिमा हूँ